आज़ादी का अमृत महोत्सव हर घर तिरंगा अभियान पारशिवनी में तहसील कार्यालय, नगर पंचायत कार्यालय, पुलिस स्टेशन, सामाजिक बांधकाम विभाग की ओर से जनजागृति कर मनाया गया। इस दौरान इस अभियान को सफल बनाने के लिए तहसीलदार प्रशासन ने पारशिवनी तहसील सीमा के भीतर जनजागृति कर इस अभियान को सफल बनाने के लिए सभी सरकारी कार्यालयों की ओर से विविध स्पर्धा का आयोजन शहर में किया था, जैसे कि मैराथन स्पर्धा, रंगोली स्पर्धा, वक्तृत्व स्पर्धा, चित्रकला स्पर्धा का आयोजन कर इस अभियान से नगरवासियों को जोड़ा गया था, जिसमें स्कूली छात्रों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था। इन स्पर्धाओं में हजारों बच्चों ने भाग लिया था, जिसमें स्पर्धाओं के विजेता छात्रों बुधवार को तहसील कार्यालय के सभागृह में समापन अवसर पर मानचिन्ह, प्रशस्ति पत्र उप विभागीय अधिकारी वंदना सवरंगपते के हाथों देकर विजेताओं को नवाजा गया। इस मौके पर तहसीलदार प्रशांत सांगड़े, नगर अध्यक्ष प्रतिभा कुंभलकर, पुलिस निरीक्षक राहुल सोनवणे, सामाजिक बांधकाम विभाग के अभियंता सुहास तल्लेवाल, गटनेता दीपक शिवरकर, गट शिक्षण अधिकारी पत्रकार रुपेश खंडारे और पनवेलकर खुशाल कापसे, दीपक भोयर और गणमान्य नगरवासी उपस्थित थे। इस समापन अवसर पर शहर के सभी स्कूलों के छात्र, शिक्षक, शिक्षिकाएं एवं मान्यवर नागरिक बड़ी संख्या में उपस्थित थे। ऋणानुबंध संस्था की ओर से हर घर तिरंगा अभियान के तहत जिला परिषद प्राथमिक स्कूल पारशिवनी रंगभरण स्पर्धा आयोजित की गई थी, जिसमें छोटे बच्चों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था। आज समापन दिन भर उप विभागीय अधिकारी वंदना सवरंगपते इनके हाथों इन विजेताओं छात्रों को सम्मानित मान चिन्ह और प्रशस्ति पत्र देकर नवाजा गया। आजादी का अमृत महोत्सव हर घर तिरंगा अभियान के शहर के सभी कार्यालयों द्वारा परिश्रम करने पर बड़े पैमाने पर जनजागृति करने आज इस अभियान को सफल बनाया गया, जिसके लिए सभी कार्यालय के अधिकारियों ने एकजुट होकर साथ ही कर्मचारियों का परिश्रम ही अभियान को सफल बनाने में उपयुक्त रहा। इस तरह की बात उपविभागीय अधिकारी वंदना सवरंगपते ने समापन अवसर पर कही। इस तरह का आयोजन कर नियमित किया जाए तो देश भावना, राष्ट्र प्रेम, एकात्मता कायम देखी जा सकती है, जिसके लिए सभी ने एकजुट होकर काम करने की जरूरत है। आज के दौर में उपयुक्त साबित हो सकती है, इसीलिए आने वाले दिनों में सभी ने एकजुट होकर काम करना चाहिए। इस तरह की बात इस समापन अवसर पर उप विभागीय अधिकारी वंदना सवरंगपते ने कही है। पारशिवनी से INBCN NEWS के लिए रुपेश खंडारे।